नमस्कार दोस्तों, competition Community के मोबाइल कोर्स में आपका स्वागत है और भारतीय अर्थव्यवस्था विषय लेकर मैं हूं आपके साथ आकाश सिंह। भारतीय अर्थव्यवस्था विषय पर हम राजकोषीय नीति पढ़ रहे थे और पिछले वीडियो पर हमने मेथड ऑफ टैक्सेशन और इंसिडेंस पॉइंट और इंपैक्ट पॉइंट के आधार पर अलग-अलग प्रकार के करों को समझा। अब इस वीडियो के माध्यम से हम पढ़ने वाले हैं GST. यहां से शुरुआत होगी GST की। तो सबसे पहले रूपरेखा देख लेते हैं कि GST को हम किस प्रकार से कवर करेंगे। तो सबसे पहले तो हम करों का क्रमपाती प्रभाव पढ़ेंगे, Cascading effect of tax कहा जाता है इसे, क्योंकि जब तक करों का क्रमपाती प्रभाव हम समझ नहीं पाएंगे तब तक हम GST की पृष्ठभूमि को नहीं समझ पाएंगे और तब तक हम ये नहीं समझ पाएंगे कि GST आखिर लाया ही क्यों गया, भारत देश की कर संरचना में ऐसी कौन सी समस्या थी, उस समस्या के समाधान के लिए हमें इतना बड़ा सुधार करना पड़ा, इतना बड़ा सुधार कि आज के समय पर कई जगहों पर यह कह दिया जाता है कि ये GST कर सुधार जो है ये भारतीय संघवाद के लिए एक हमला है या फिर भारतीय संघवाद इससे धूमिल हो रहा है। तो चलिए समझेंगे कि इस कर सुधार की इतनी आवश्यकता क्यों पड़ी थी। तो उसे समझने के लिए आपको करों के क्रमपाती प्रभाव या फिर Cascading effect of tax समझना होगा। जब ये समझ लेंगे तब हम GST तक के सफर पर बात करेंगे। कहने का तात्पर्य यह है कि GST अचानक से ही तो पिक्चर में आया नहीं होगा, GST के आने के पीछे और भी कई सुधार किए गए होंगे। जब वो सुधार इस समस्या का समाधान नहीं कर रहे थे तब हमें GST को लाना पड़ा। तो इसलिए GST तक का सफर हमें जानना होगा। फिर उसके बाद मुख्य रूप से हम GST के डेफिनेशन पर बात करेंगे कि GST किस प्रकार का कर है, उसे जब परिभाषित करने को कहा जाए एग्जाम में तो आप उसका आंसर किस प्रकार से लिखेंगे और कौन से इंपॉर्टेंट कीवर्ड आपको वहां पर डालने होंगे। और फिर इसे ही समझते हुए हम GST के कई प्रकारों पर बात करेंगे। GST जब लाया गया तो जाहिर सी बात है कि कुछ सकारात्मक पिक्चर देखकर लाया गया होगा, कुछ अनुमान लगाया हो गया होगा कि GST लाने से हमें कुछ लाभ मिलेगा। तो GST के आने से क्या लाभ होगा उस पर बात करेंगे। GST को लाते समय संविधान में कुछ बदलाव किए गए थे क्या, उस पर बात होंगे तो GST के संवैधानिक पक्ष पर बात होगी। और इसी संवैधानिक पक्ष पर बात करते हुए हम GST परिषद या फिर GST काउंसिल पर पहुंचेंगे और अंतिम में GST में कौन-कौन से कर शामिल किए गए हैं, कौन से शामिल नहीं किए गए हैं, इस पर बात करेंगे। और फिर लास्ट में हम बात करेंगे कि अभी वर्तमान में इस GST संबंधित क्या परिस्थिति बनी हुई है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले Cascading effect of tax, taxes का या करों का क्रमपाती प्रभाव। इसे एक उदाहरण के हिसाब से आप समझेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको इस क्रमपाती प्रभाव शब्द का अर्थ ही बता दूं तो आप लोगों के लिए ज्यादा सरल हो जाएगा। करों का क्रमपाती प्रभाव, क्रमपाती या फिर इसे आप क्या कहेंगे, Cascading effect of tax. इसे सरल भाषा में अगर कह दिया जाए तो करों पर लगने वाला कर ही क्रमपाती प्रभाव बनता है। ध्यान रखिएगा, करों पर कर ऐसा ही आपको अधिभार या सरचार्ज पर देखने को मिलेगा। इसी प्रकार के शब्द आपको उपकर या सेस पर देखने को मिलेंगे, लेकिन उन दोनों अर्थात अधिभार और उपकर में जो आप कर के ऊपर कर लगता हुआ देखते हैं उसकी कंसेप्ट कुछ डिफरेंट है, और यहां पर Cascading इफेक्ट पर कर पर लगने वाला कर, इसका कंसेप्ट कुछ अलग है। ये एक प्रकार का नकारात्मक पिक्चर है। तो अब आप इसे ये तो समझ गए कि कुछ नेगेटिव चीज यहां से हमें कुछ नेगेटिव वाइब्रेशंस आ रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। मान लेते हैं कि हम एक उदाहरण लेते हैं सेल्स टैक्स का 10%, ठीक है। सेल्स टैक्स किस पर लगाया जाएगा? तो वस्तु और सेवाओं की बिक्री पर, सेल पर। और ये जाहिर सी बात है कि जैसे जैसे वस्तु आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे इस बिक्री कर का भार भी आगे बढ़ता जाएगा। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं कि अप्रत्यक्ष कर है। और मैंने आपको यह भी बताया था कि वस्तु और सेवाओं पर लगने वाले कर को सामान्य तौर पर हम अप्रत्यक्ष कर के श्रेणी में रखते हैं। क्लियर है? क्यों? क्योंकि जो सोर्स होता है, जो स्रोत होता है इस कर का, उससे और सरकार के बीच में जो वसूली होती है ये प्रत्यक्ष नहीं बल्कि अप्रत्यक्ष तरीकों से होता है। अर्थात स्रोत से निकलकर किसी और के पास जाएगा, फिर किसी और के पास जाएगा और दो तीन बिंदुओं के बाद फिर वो सरकार तक पहुंचेगा। क्लियर है? तो इनडायरेक्ट टैक्स है बिक्री कर, सेल्स टैक्स। तो सेल्स टैक्स का हम एग्जांपल यहां पर ले रहे हैं। अब हम यहां पर तीन व्यक्तियों को खड़ा कर देते हैं। एक व्यक्ति सबसे पहले हम मानते हैं कि प्रोड्यूसर है। इस प्रोड्यूसर ने मान लेते हैं कि कोई एक फोन बनाया और उस फोन की कीमत इस प्रोड्यूसर ने रख दी दस हजार रुपए। कितनी रख दी? दस हजार रुपए। अब प्रोड्यूसर क्या करेगा कि इस फोन को आगे बेचेगा। तो सरकार ने क्या कहा है कि अगर तुम कोई भी वस्तु बेचोगे तो दस परसेंट का सेल्स टैक्स देना होगा। कहने का तात्पर्य क्या है कि जब ये प्रोड्यूसर इस फोन को बेचेगा तब सरकार को हजार रुपए पे करना होगा प्रोड्यूसर को। क्लियर है? यहां तक समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं। अब जाहिर सी बात है क्योंकि सेल्स टैक्स ऐसा टैक्स है कि इसके भार को शिफ्ट किया जा सकता है, हस्तांतरित किया जा सकता है। तो जब प्रोड्यूसर इस फोन को बेचेगा आगे तो ये सेल्स टैक्स के भार को भी बेचेगा। अर्थात ये आगे कितने रुपए पर इस फोन को बेचने वाला है? ग्यारह हजार रुपए पर। कैसे? दस हजार रुपए का तो फोन हो गया और हजार रुपए क्या हो गया? टैक्स। तो इस प्रकार से ये ग्यारह हजार रुपए पर बेच आएगा फोन किसे? रिटेलर को। क्लियर है? तो रिटेलर तक ये कहानी पहुंच गई। अब रिटेलर के पास जो वस्तु है वो कितने रुपए की है? तो ग्यारह हजार रुपए की है।
अब रिटेलर क्या करेगा कि इस फोन के साथ में थोड़ी पैकेजिंग कर देगा, ईयरफोन साथ में अटैच कर देगा, PENDRIVE अटैच कर देगा, अर्थात कुछ मूल्यवर्धन करेगा और अब अपने स्तर पर ये पांच सौ रुपए इसकी वैल्यू को बढ़ा ले जाएगा। कहने का तात्पर्य क्या है कि ग्यारह हजार की जो वस्तु है उसको ये रिटेलर ग्यारह हजार पांच सौ का कर देगा और जब ये इस प्रोडक्ट को बेचेगा तो अभी भी इसे सरकार को दस प्रतिशत टैक्स देना होगा। तो ग्यारह हजार पांच सौ में से वह दस प्रतिशत कितना बनेगा, तो सरकार को ये ग्यारह सौ पचास रुपए टैक्स में पे कर देगा। अब ये भी इस भार को शिफ्ट करेगा किसके ऊपर, तो ये भार को शिफ्ट करेगा कंज्यूमर के ऊपर या फिर उपभोक्ता के ऊपर। और अब ये इस प्रोडक्ट को कितने रुपए पर बेचेगा, तो जाहिर सी बात है कि बारह हजार छह सौ पचास रुपए पर बेचेगा। कैसे, ग्यारह हजार रुपए का तो ये खुद खरीद कर लेकर आया था रिटेलर, इसमें पांच सौ रुपए का इसने वैल्यू ऐड किया, फिर ग्यारह सौ पचास रुपए का टैक्स, और इन सबको जोड़कर बारह हजार छह सौ पचास रुपए पर ये कंज्यूमर को क्या कर गया, ये वस्तु बेचकर आ गया। तो कंज्यूमर को ये प्रोडक्ट कितने में पड़ा, तो बारह हजार छह सौ पचास रुपए में पड़ा। तो अगर आप देखें तो हजार रुपए और ग्यारह सौ पचास रुपए, कहने का तात्पर्य क्या है कि इक्कीस सौ पचास रुपए जो सरकार को टैक्स के रूप में प्राप्त हुई वो किसके माध्यम से हुई, तो वो कंज्यूमर के जेब से ही निकला। क्लियर है? क्यों? क्योंकि इसने हजार रुपए का भार इसके ऊपर डाला था और उसी हजार रुपए का भार इसने कंज्यूमर के ऊपर डाला, साथ ही ग्यारह सौ पचास रुपए का भार जो रिटेलर के ऊपर था वो भी कंज्यूमर के ऊपर चला गया। तो इस प्रकार से सरकार को कर में इक्कीस सौ पचास रुपए प्राप्त हो रहा है इस सारे कंडीशन पर। अब जैसे ही आपने ये उदाहरण देख लिया, इसी उदाहरण पर क्रमपाती प्रभाव कर का लग चुका है, अर्थात कर के ऊपर ही कर लग चुका है। कहने का क्या तात्पर्य है, चलिए समझते हैं। पहली कहानी तक तो मामला एकदम सही था, दस हजार का प्रोडक्ट था, हजार रुपए दे दिया गया, आगे ग्यारह हजार में इसको बढ़ा दिया गया। अब इस ग्यारह हजार रुपए को अगर मैं तोड़ूं या फिर ये कहूं कि इस ग्यारह हजार पांच सौ रुपए को तोड़ूं, तो इसमें से जो दस हजार रुपए थे ये किसके थे, तो ये थे भाई फोन के। क्लियर है? इसमें से जो हजार रुपए था ये किसका था, जो इस रिटेलर ने टैक्स का भार अपने सर में लिया था और प्रोड्यूसर को दे आया था। फिर इस ग्यारह हजार पांच सौ में से पांच सौ क्या था, पांच सौ था जो इस रिटेलर ने इसमें वैल्यू ऐड किया था। क्लियर है? अब ये जो टैक्स इस स्तर पर ग्यारह सौ पचास रुपए बना हुआ है, अगर इसे मैं तोड़ूं तो क्या दिखेगा, हजार रुपए सौ रुपए और पचास रुपए। ये हजार रुपए इस दस हजार के फोन के सामने बनता है, ये पचास रुपए इस, सॉरी ये पांच हजार लिख दिया, इसे पांच सौ समझेंगे। ये पचास रुपए इस पांच सौ का दस परसेंट बनता है। लेकिन ये सौ रुपए किसका बन रहा है? ये सौ रुपए बन रहा है इस हजार रुपए का। जाहिर सी बात है, अब आपने ये समझ लिया कि ये हजार रुपए जो है, इस हजार रुपए का ही ये सौ रुपए यहां पर बना हुआ है। तो सरकार को ये जो सौ रुपए प्राप्त हुआ है, क्या किसी वस्तु के बदले मिला है, क्या किसी सेवा के बदले मिला है, या फिर कर की ही एक राशि थी हजार रुपए, उस कर की राशि पर ही सरकार को ये सौ रुपए मिल रहा है। अर्थात करों पर ही कर ये सौ रुपए दर्शा रहा है। आ रही बात समझ में? अब इस वजह से आप क्या देखेंगे, इस वजह से आप ये देखेंगे कि वस्तु और सेवाओं पर कर अगर ले सरकार तब तो बहुत बढ़िया बात है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जब कर के मूल्य पर ही उसी की वजह से ही और वस्तु की कीमत बढ़ते जाएगी बढ़ते जाएगी, तो अभी तो आपने मात्र ये दो चरण देखे, लेकिन कोई भी वस्तु जब उपभोक्ता तक पहुंचती है तब उसे इस पूरी जर्नी पर कम से कम सौ से डेढ़ सौ चरण गुजारने पड़ते हैं। और हर चरण पर अगर ये कहानी ऐसे बढ़ते जाएगी बढ़ते जाएगी बढ़ते जाएगी तो परिणाम आप क्या देखेंगे कि ना तो वस्तु की वजह से ना तो सेवा की वजह से अंतिम वस्तु की कीमत बढ़ गई है बहुत ज्यादा। किसकी वजह से? कर पर ही कर लगने की वजह से। अगर इस चरण को एक और मैं बढ़ा दूं तो इस हजार का सौ और बनेगा और इस सौ का दस रुपए और बनेगा, और ऐसे ही वस्तु की कीमत क्या होते जाएगी, बढ़ते जाएगी। तो अंतिम में आप क्या देखेंगे, अंतिम में हम ये देखेंगे कि इस कर में ही कर लगने की वजह से जो अंतिम वस्तु होगा या जो उपभोक्ता जिस कीमत पर वस्तु को खरीदेगा उसकी कीमत काफी बढ़ चुकी होगी। क्लियर है? अब अगर कीमत बढ़ चुकी है तो जाहिर सी बात है कि जो कंज्यूमर है वो तो यही चाहेगा कि मुझे ये जो वस्तु है ये बहुत ही सस्ते दाम में मिल जाए, बहुत इजी रेट में मिल जाए। तो हो सकता है कि रिटेलर के पास में एक प्रस्ताव दे आए कि एक काम करते हैं भैया, बिल मत बनाइए, और अगर बिल नहीं बनाएगा तो जाहिर सी बात है कि कंज्यूमर के ऊपर जो इक्कीस सौ पचास रुपए का भार लग रहा था वो नहीं लगेगा, और जो प्रोडक्ट इसे बारह हजार छह सौ पचास रुपए में मिल रहा था उसमें से आप माइनस कर लीजिए तो ग्यारह हजार पांच सौ रुपए में इसको प्रोडक्ट ये मिल जाएगा। क्लियर है? तो इससे हुआ क्या कि क्रमपाती प्रभाव की वजह से वस्तु की कीमत बढ़ जाएगी, वस्तु की कीमत बढ़ जाने से कर वंचन की संभावना भी बढ़ेगी। एक कंज्यूमर दुकानदार से ये बात कर ले कि भाई बिल मत बनाइए और फिर उसके बाद मुझे ये प्रोडक्ट बेच दीजिए, तो रिटेलर को भी कोई समस्या है क्या? उसको भी कोई समस्या नहीं होगी। क्यों? क्योंकि अगर वो बिल नहीं बनाएगा तो जाहिर सी बात है कि ये जो टैक्स के पैसे जो सरकार तक देने थे ये भी नहीं देगा। साथ ही साथ इसके पास कोई एक रिकॉर्ड भी नहीं रहेगा कि इसने ग्यारह हजार पांच सौ रुपए का कोई वस्तु बेचा है।
इसका मतलब ये अपनी आयकर में भी कुछ चोरी कर सकता है। तो रिटेलर के लिए भी अच्छी बात, कंज्यूमर के लिए भी अच्छी बात, तो बुरी बात किसके लिए? बुरी बात सरकार के लिए, और सरकार के लिए कि इस पूरी देश की जनसंख्या के लिए, आपके लिए। अगर सरकार को कर में राजस्व नहीं मिलेगा कर की चोरी की वजह से, तो इससे सरकार समस्या में आएंगे कि जनता समस्या में आएगी? जाहिर सी बात है, प्राथमिक स्तर पर तो सरकार की आय कम होगी, लेकिन जब सरकार की आय ही कम होगी तो जाहिर सी बात है कि सरकार खर्च भी कम कर पाएगी, और जब सरकार खर्च कम करेगी तो जाहिर सी बात है उसमें समस्या में आने वाली जनसंख्या कौन है? हम और आप जैसे ही आम नागरिक। तो क्रमपाती प्रभाव की वजह से वस्तुओं की कीमत बढ़ जाती थी, और इस वस्तु की कीमत बढ़ जाने से हम ये पाते हैं कि कर वंचन होने लगता है। यह GST की पहले की कहानी है, 1970-80 के दशक की कहानी है। क्रमपाती प्रभाव करों का ये 1970-80 के दशक पर बहुत ही ज्यादा हावी था, जिस कारण से बहुत ही ज्यादा टैक्स इवेशन हो रहा था, कर वंचन हो रहा था, और सरकार को आय प्राप्त नहीं हो रही थी। तो जाहिर सी बात है कि इससे जो समस्या आ रही थी उस समस्या से आम नागरिक ही जूझ रहा था। कैसे? अब आप इस चीज को भी फील करिएगा कि अगर आप लोग दुकानदार को ये कहते हैं कि भैया बिल मत बनाइएगा, तो इससे समस्या देश में कैसे आएगा? चलिए इसे समझने का हम प्रयास करते हैं पीपीटी के माध्यम से। ये फ्लो चार्ट आपने पहले भी देखा होगा। अब यहां पर बात क्या हुई कि जब Cascading effect होगा तो जो सरकार को कर में राशि मिल रही थी वो राशि मिलेगी क्या? नहीं मिलेगी। अब अगर सरकार को कर में राशि नहीं मिली तो सरकार क्या खर्च कर पाएगी क्या? नहीं कर पाएगी। तो जाहिर सी बात है कि सरकार की वजह से जो देश में उत्पादन बढ़ सकता था वो उत्पादन बढ़ेगा क्या? नहीं बढ़ेगा। अर्थात जीडीपी क्या हो जाएगी? गिरने लगेगी। क्योंकि सरकार के पास अगर खर्च नहीं है तो ना तो वो प्रत्यक्ष तौर से उत्पादन कर सकती है, ना तो निजी क्षेत्रों के लिए उत्पादन के लिए सुविधाएं उपलब्ध करवा सकती है, ना ही मानव संसाधन पे खर्च करके वो वैल्यूड ह्यूमन लेबर बनाकर उत्पादन पे उनकी भागीदारी निकलवा सकती है। तो अगर सरकार खर्च कम करने लग जाए तो जाहिर सी बात है कि हमें जीडीपी पर उसका नकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा। अब अगर उत्पादन कम होने लगेगा तो जाहिर सी बात है कि रोजगार भी क्या होने लगेंगे? कम होने लगेंगे। रोजगार अगर कम होने लगेंगे तो लोगों की आय कम होगी, और लोगों की आय अगर कम होगी तो उनके जीवन का स्तर कैसे होने वाला है? बेकार होने वाला है। कहने का मतलब यह है कि जब उनकी आय नहीं होगी तो अपने स्वास्थ्य पर, अपने शिक्षा पर, अन्य यहां पर जो भी सामाजिक परिदृश्य होते हैं जैसे आवास पर, शुद्ध पेयजल पर यह खर्च नहीं कर पाएंगे। ये तो नहीं कर पाएंगे, साथ ही साथ क्या अपने उपभोग के लिए वो आगे बढ़ेंगे? उनकी आय नहीं है तो उपभोग भी वो क्या करेंगे? कम करने लगेंगे, जिससे वस्तु बाजार में हमें क्या देखने को मिलेगा? डिमांड कम देखने को मिलेगा। और अगर डिमांड कम होगा तो जो उत्पादन करता है उनको लाभ मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। इसका मतलब क्या है कि ये जीडीपी पुनः गिरेगी, बेरोजगारी पुनः आएगी। तो अगर आपने दुकानदार से हमने ये प्रस्ताव रख दिया कि बिल मत बनाना, इसका मतलब ये समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं देश में बेरोजगारी का कारण भी आप ही हैं, क्योंकि ये सारी चीज आप जोड़कर देख पा रहे होंगे। फिर अगर लाभ नहीं होगा व्यापार वर्ग को, मांग नहीं है, उत्पादन नहीं होगा, तो क्या निवेश बढ़ेगा? नहीं। क्या लोगों की आय नहीं होगी तो बैंकों में बचत पहुंचेगा क्या? नहीं। अगर लोगों, उत्पादनकर्ताओं को लाभ नहीं होगा तो ऑलरेडी जो उधार वो लिए हुए हैं, क्या वो उधार लौटा पाएंगे क्या वित्तीय संस्थाओं को? नहीं। तो एनपीए की समस्या होने लगेगी, बैंकिंग सेक्टर संकट में चला आएगा। क्लियर है? फिर अगर लोगों की आय ही नहीं हुई है तो सरकार को क्या पुनः टैक्स मिलेगा क्या? नहीं। क्या वो खर्च कर पाएंगे क्या? नहीं। लेकिन हो सकता है अपने खर्च को मेंटेन करने की वो प्रयास करें, तो उन्हें क्या लेना होगा? उन्हें उधार लेना होगा। जब आय अधिक है और उधार और वो आय को व्यय को पूर्ण करने के लिए उधार लेने लगेंगे तो हम क्या देखेंगे कि सरकार के जो राजकोषीय घाटे हैं वो राजकोषीय घाटे में वृद्धि होने लगेगी। राजकोषीय घाटे में जब वृद्धि होने लगती है तब हम क्या देखते हैं कि मुद्रास्फीति बढ़ने लगता है। और ये कैसी मुद्रास्फीति बढ़ेगी? तो ये नकारात्मक मुद्रास्फीति बढ़ेगी। ये एक प्रकार की अलग समस्या चली आएगी। हम आयात नहीं कर पाएंगे, जब निवेश नहीं हो रहा है तो निर्यात नहीं कर पाएंगे, देश की जीडीपी पुनः गिरेगी। इसका मतलब क्या है कि पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था एक दुष्चक्र वाले मामले में फंस जाएगी, चक्रव्यूह में फंस जाएगी। समझ ही नहीं आएगा कि कैसे अर्थव्यवस्था को बाहर निकाला जाए इस दुष्चक्र से, कैसे इस रिसेशन से देश को बाहर निकाला जाए। आप ये देख रहे होंगे उत्पादन भी नहीं हो रहा है, जो वस्तु है उनकी कीमत भी बहुत ज्यादा है, लोग गरीब भी हो गए हैं, क्राइम बढ़ चुके हैं, बैंकिंग सेक्टर समस्या में है, सरकार के घाटे बहुत ज्यादा है, सरकार उधार बहुत ज्यादा लेकर बैठी है, निर्यात नहीं हो रहा है लेकिन तेल का आयात करना पड़ रहा है। इसका मतलब क्या है कि आपका भुगतान का संतुलन का संकट होने वाला है। इसका मतलब क्या है कि रुपए की वैल्यू गिरने वाली है, रुपए की वैल्यू गिरने लगेगी और इन्फ्लेशन बढ़ता जाएगा, तो पूरी की पूरी देश क्या हो जाएगी, संकट में चली आएगी। और ये किसकी वजह से हुआ? ये इस वजह से हुआ क्योंकि आपने दुकानदार को क्या कह दिया कि भैया बिल नहीं बनाइएगा। तो जब भी आप ये कहें कि भैया बिल मत बनाइएगा तो आप ये ध्यान रखिएगा कि इस स्थिति पर देश को लाने के लिए सिर्फ सरकार उत्तरदायी नहीं है, कहीं ना कहीं उत्तरदायी इस देश की जनसंख्या भी है। क्लियर है? अब इस चीज को अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए कि क्रमपाती प्रभाव के दुष्प्रभाव को बताइए, negative impact of cascading effect, तो आप इसे किस प्रकार से लिख पाएंगे? तो इन्हीं सारी चीजों को आप यहां पर इस तरीके से सजा सकते हैं। जैसा हमने देखा कि कर वंचन होगा, सरकार को राजस्व कमी होगी, व्यय कम होगा, उत्पादन गिरेगा, रोजगार गिरेगा, जीवन का स्तर गिरेगा, बाजार में मांग गिरेगा, वित्तीय संस्थाओं के पास बचत नहीं होगी, साथ ही साथ वित्तीय संस्थाओं के पास में जो उधार दिए गए हैं वो नहीं आएंगे, एनपीए की समस्या हो जाएगी, निवेश नहीं बढ़ेगा तो निर्यात नहीं बढ़ेगा, चालू खाता घाटा बढ़ेगा, जिससे हम क्या देखते हैं कि रुपए की वैल्यू और क्या होने लगेगी, गिरने लगेगी, जिससे क्या होने वाला है, इन्फ्लेशन होने वाला है, मुद्रास्फीति होने वाली है। और ये कैसी मुद्रास्फीति होगी, तो लिमिट से बाहर वाली होगी। अब ये इन्फ्लेशन अगर बहुत ज्यादा हो गया तो जाहिर सी बात है कि बाजार में मांग होगा क्या, और नहीं होगा, और ये पूरा का पूरा साइकिल इस तरीके से चलाएगा। तो जब आपसे पूछा जाएगा कि भाई किसी भी चीज का सकारात्मक पहलू, किसी भी चीज का नकारात्मक पहलू, तो आप कुल मिलाकर इसी फ्लो चार्ट का इस्तेमाल करेंगे, यहीं से पॉइंट निकालेंगे और यहीं से आंसर वहां पर लिखाएंगे। तो इस प्रकार से इस फ्लो चार्ट का इस्तेमाल करना है। इसे आप इकोनॉमिक के लगभग पहले वीडियो से देखते आ रहे हैं और इसकी उपयोगिता अब आप समझ पा रहे होंगे कि इसे आंसर पर किस तरीके से इस्तेमाल पर लेकर आना है। क्लियर है? तो ये क्रमपाती प्रभाव के दुष्प्रभाव को समझाने के पीछे का एक तर्क यह भी था कि इस फ्लो चार्ट को आप कैसे इस्तेमाल करें अपने आंसर को खूबसूरत बनाने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां तक तो मामला समझ में आ गया कि चलो अगर टैक्स पर टैक्स लगेगा तो वस्तुओं की कीमत बढ़ेगी और वस्तुओं की कीमत अगर बढ़ेगी तो कर वंचन हो सकता है। तो ऐसी कौन सी व्यवस्था लाई जाए जिससे ये कर वंचन की समस्या को हटा लिया जाए? तो इसके लिए क्या लाया गया? तो इसके लिए लाया गया टैक्स आरोपित करने का, टैक्स लगाने का एक नया तरीका, और इस नए तरीकों को कहा गया value added tax या फिर मूल्य वर्धित कर। इसका कहना यह था कि हर एक स्तर पर जब जब वस्तुओं पर मूल्य वर्धन किया जाएगा तभी उस पर टैक्स लिया जाएगा और एक वस्तु पर एक ही बार टैक्स लिया जाएगा। अब इसी उदाहरण को हम value added tax method से देखते हैं। Value added tax method जब आता है तो वो कहता है कि गवर्नमेंट को कमाई कैसे होगी, tax received at output minus tax received at input. थोड़ा जटिल लगेगा लेकिन ये चीज समझने के लिए बहुत जरूरी है अगर GST को समझना है तो। अब समझते हैं प्रोड्यूसर की कहानी। हमने क्या देखा था कि प्रोड्यूसर के पास दस हजार का वस्तु था, दस हजार के उसने फोन बनाए थे और इस पर सरकार को हजार रुपए देने के लिए इसकी लायबिलिटी थी, इसका उत्तरदायित्व था। लेकिन इस वस्तु को क्या इसने कहीं और से लेकर आया था क्या? नहीं, ये इस फोन का खुद एक उत्पादक था। इसका मतलब यह है कि इस वस्तु को अपने पास लाने के लिए इसे कोई टैक्स पे नहीं करना था, अर्थात टैक्स पेड एट इनपुट, जब ये इनपुट होगा फोन तो इसने कोई पैसा नहीं पे किया क्योंकि इसने खुद इसका उत्पादन किया था।
लेकिन जब इसने उस फोन को बेचा तो गवर्नमेंट की लायबिलिटी, गवर्नमेंट की तरफ इसकी लायबिलिटी कितनी बनी, हजार रुपए बनी, क्योंकि दस हजार का वो वस्तु था। तो प्रोड्यूसर के पास से सरकार को हजार रुपए जाने होंगे। क्लियर है? भार कंज्यूमर पर ही पड़ेगा, लेकिन पे करने वाला व्यक्ति कौन होने वाला है? पे करने वाला व्यक्ति होने वाला है इस हजार रुपए का प्रोड्यूसर। अब हम बात करते हैं रिटेलर की क्या कहानी हुई थी, सेलर की क्या कहानी हुई थी। चलिए समझते हैं। हमने ये देखा था कि जब उसने ये वस्तु लाया था तब उसने हजार रुपए पे कर दिया था। ये वही हजार रुपए है जो प्रोड्यूसर का टैक्स रिसीव्ड एट आउटपुट बना था। इस समय सेलर का ये क्या बना हुआ है, तो सेलर का बना हुआ है टैक्स पेड एट इनपुट। और अब इसने क्या किया था, इसने दस हजार के इस प्रोडक्ट पर पांच सौ रुपए का मूल्यवर्धन कर दिया था, अर्थात एक हजार पांच सौ रुपए इसकी कीमत बना दिया था। तो जब ये कंज्यूमर को बेचेगा तो कितना टैक्स कंज्यूमर से लेकर आएगा, एक हजार पचास। लेकिन क्या ये पूरा एक हजार पचास ये सरकार को दे देगा? नहीं, तो इसको सिर्फ उतना टैक्स देना है जितने का इसने मूल्यवर्धन किया हुआ है। तो इसने मूल्यवर्धन कितना किया था, इसने मूल्यवर्धन किया था पांच सौ का, अर्थात इसके पास से सरकार को उस पांच सौ का दस प्रतिशत जाना होगा, अर्थात पचास रुपए जाना होगा। और ये इस फॉर्मूला के आधार पर इन दोनों में माइनस होके इसके पास से पचास रुपए जाएगा। क्लियर है? और अंतिम में ये किसके पास से निकलने वाला है, तो ये एक हजार पचास जो इन दोनों को जोड़कर वो कंज्यूमर के जेब से ही निकलने वाला है, क्योंकि जब कंज्यूमर ने जब रिटेलर ने कंज्यूमर को ये वस्तु बेची तो टैक्स रिसीव्ड एट आउटपुट कितना हुआ, एक हजार प-, एक हजार पचास। लेकिन कंज्यूमर अब इस वस्तु को आगे बढ़ाएगा नहीं, तो जाहिर सी बात है कि ये सारी चीजें इस पर लागू होगी नहीं। तो ये रहा पूरा का पूरा मेथड वैट सिस्टम का, value added tax method का। अब एक काम करते हैं, अब जरा हम समझते हैं, क्या एक वस्तु पर दोबारा टैक्स लगा? नहीं, एक वस्तु पर दस हजार के वस्तु पर एक हजार का टैक्स लग गया, दोबारा इस दस हजार के वस्तु पर हजार रुपए टैक्स कहीं नहीं लगा। क्लियर है? लेकिन पहले वाले एग्जाम्पल पर लगा हुआ था, अब वीडियो को रिवाइंड करके एक बार देख लें। दूसरा मैंने क्या कहा कि जितना मूल्यवर्धन होगा उतना ही सरकार उस वस्तु पर टैक्स लेगी। तो पांच सौ रुपए का मूल्यवर्धन हुआ था तो सरकार ने पचास रुपए लिए। तीसरा क्या है कि ये पूरा का पूरा जो कर का भार है वो किसकी जेब पर आने वाला है, वो कंज्यूमर की जेब में आने वाला है। ये आपने यहां पर देख लिया। क्लियर है? और इस प्रकार से सरकार को सारे पैसे मिल गए। अब मान लेते हैं कि यह कंज्यूमर कहे कि भैया ये एक हजार पचास रुपए तो मुझे पे करना पड़ रहा है ना, तो एक काम करते हैं भैया बिल मत बनाइएगा, बिल मत बनाइए। किसे बोलेगा? रिटेलर को। तो जाहिर सी बात है कि अगर ये रिटेलर बिल नहीं बनाएगा तो उसे ये जो हजार रुपए है, ये हजार रुपए उसे वापस नहीं मिलेगा, क्योंकि अगर बिल नहीं बनाएगा तो इसके पास क्या सबूत है कि इसने मात्र पचास पांच सौ रुपए का मूल्यवर्धन किया था और इसे मात्र पचास रुपए पे करना है। ये पूरी की पूरी इस एक हजार की लायबिलिटी इस सेलर के ऊपर आकर चिपक जाएगी। तो इसलिए वो क्या कहेगा कि भैया मैं तो बिल बनाऊंगा, ध्यान से सुनिएगा, भैया मैं तो बिल बनाऊंगा क्योंकि आपसे बिल बनाकर मुझे एक हजार पचास मिलेगा और उस एक हजार पचास को मैं दिखाकर अपने द्वारा पे किए गए हजार रुपए को वापस लूंगा, मात्र पचास रुपए मुझे पे करना होगा। अगर मैं बिल नहीं बनाऊंगा तो मुझे ये हजार रुपए नहीं मिलेगा और पचास रुपए के लालच पर हजार रुपए तो कोई भी व्यक्ति नहीं गवाएगा। तो ये था वेट मेथड Cascading इफेक्ट का समाधान। वेट मेथड के माध्यम से अन्य अन्य प्रकार के करों पर हमने कर वसूलना शुरू कर दिया, लेकिन फिर भी तो कुछ दिक्कत रही होगी जिसकी वजह से GST आया। तो चलिए अब यहां पर हम अगले पड़ाव पर पहुंचेंगे और उस पर बात करेंगे GST तक का सफर, कि जब वैट मेथड आ गया था Cascading इफेक्ट को सॉल्व करने के लिए तो GST की आवश्यकता क्यों पड़ी। तो वैट मेथड आने के बाद सबसे पहले इसका इस्तेमाल कैसे किया गया, चलिए समझते हैं। वैट मेथड आ चुका, Cascading इफेक्ट का सॉल्यूशन मिल चुका, Value added tax system. सबसे पहले इसका इस्तेमाल किया गया कहां पर, तो इसका इस्तेमाल किया गया उत्पाद शुल्क या फिर एक्साइज ड्यूटी पर। एक्साइज ड्यूटी या उत्पाद शुल्क कब लिया जाता है, तो वस्तु के उत्पादन पर लिया जाता है। तो कहा यह गया कि भाई जो वैट के पहले जो एक्साइज ड्यूटी जिस तरीके से ली जा रही थी उसमें बहुत ज्यादा हमें Cascading इफेक्ट देखने को मिल रहा है, और इस Cascading इफेक्ट से सरकार को तो आय कम हो ही रही है, लेकिन साथ ही साथ इन हाउस प्रोडक्शन जैसी समस्या भी चली आई। अब बात आ गई कि ये इन हाउस प्रोडक्शन क्या होता है, तो जरा समझते हैं। मान लेते हैं कि कोई एक लघु मध्यम उद्योग है, इसके इंपॉर्टेंस अब आप समझ गए होंगे, और कोई एक लार्ज इंडस्ट्री है, ये दो प्रकार की इंडस्ट्री है। इनका मान लेते हैं कि कोई एक ये बड़ी कंपनी है और ये बड़ी कंपनी कौन है, रेनॉल्ड्स। और क्या बनाती है रेनॉल्ड्स, तो पेन बनाती है, ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा सफेद और नीले रंग का रेनॉल्ड्स जीरो फोर फाइव। चलिए समझते हैं। अब मान लेते हैं कि मीडियम एंटरप्राइजेस एक कोई कंपनी इस पेन का लोअर पार्ट बनाती है, और जब ये लोअर पार्ट बनाएगी तब सरकार को उत्पाद शुल्क या फिर एक्साइज ड्यूटी पे करेगी। क्लियर है? और इस लोअर पार्ट को ये किसी और कंपनी के पास बेच देगी जो इस पेन का अपर पार्ट बनाएगा।
कहने का मतलब यह है कि जब दूसरी कंपनी के पास पहुंचेगा तब ये लोअर पार्ट और अपर पार्ट एक नया प्रोडक्ट बन जाएगा और इस पर एक्साइज ड्यूटी इसे पे करना पड़ेगा। और फिर उसके बाद रेनॉल्ड्स कंपनी के पास ये दोनों पार्ट जाएंगे और रेनॉल्ड्स कंपनी इसमें रिफिल ऐड करके एक अंतिम उत्पाद बना देगा जिसे आप क्या कहेंगे, पेन। और ये पेन बन चुका है। और इस समय इस पेन का उत्पादन क्योंकि हुआ है तो रेनॉल्ड्स कंपनी को एक्साइज ड्यूटी पे करना पड़ा। अब इस उदाहरण पर अगर आप देखें तो अगर पहले स्तर पर इस लोअर पार्ट पर सौ रुपए टैक्स दिया गया एक्साइज ड्यूटी पर, तो दूसरे पार्ट पर इसी सौ रुपए पर फिर से कितना बन जाएगा दस परसेंट के हिसाब से दस रुपए। और इसी सौ रुपए का इस जगह पर दस रुपए तो बनेगा ही बनेगा, साथ ही साथ इस दस रुपए का एक रुपए और बन जाएगा, अर्थात ग्यारह रुपए। अर्थात इस एक्साइज ड्यूटी का क्या होने लगेगा, क्रमपाती प्रभाव, और रिजल्ट क्या आएगा, इस पेन की कीमत, रेनॉल्ड्स पेन की कीमत क्या हो जाएगी, बहुत ही बढ़ जाएगी। और जब इसकी कीमत बढ़ जाएगी तो जाहिर सी बात है कि उस कंपनी या रेनॉल्ड्स कंपनी की जो वस्तु है उसकी कीमत काफी ज्यादा बढ़ चुकी है, उसकी मांग में समस्या आ रही है। तो भाई ये कंपनी बहुत बड़ी है, रेनॉल्ड्स कंपनी। तो ये एक दूसरा उपाय ये निकाल सकते हैं कि भाई मीडियम एंटरप्राइजेस से हम ये छोटे-छोटे पार्ट खरीदें ही क्यों, इन सारे वस्तुओं का उत्पादन अगर हम अपने ही घर में कर लें, अपने ही, अ, एरिया में कर लें, तो हमें ये Cascading effect की वजह से पेन की कीमत बढ़ती हुई दिखेगी नहीं। तो इन सारे चीजों का उत्पादन क्या करने लगेंगे, अपने ही घर करने लगेंगे। और जब ये सारे चीजों का उत्पादन वो अपने ही उद्योग में करने लगेंगे तो इसे क्या कहा जाता है, इन हाउस प्रोडक्शन, अर्थात घर के अंदर ही सारे चीजों का प्रोडक्शन हो गया। और अगर इन हाउस प्रोडक्शन होने लगेगा तो ये जो मीडियम एंटरप्राइजेस हैं, जो ये छोटे-छोटे टुकड़े-टुकड़े पार्ट बनाते थे, क्या ये बना पाएंगे क्या? नहीं, तो इनका उत्पादन क्या होगा, गिरेगा। और अगर इनका उत्पादन गिरा तो जाहिर सी बात है कि जैसा कि मैंने आपको कहा था कि डेमोग्राफिक डिविडेंड के लिए मीडियम एंटरप्राइजेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो होगा नहीं, क्योंकि रोजगार क्या होने लगेगा, गिरने लगेगा, क्योंकि मीडियम एंटरप्राइजेस के उत्पादन गिर गए। तो हुआ क्या कि एक्साइज ड्यूटी पर Cascading effect होने की वजह से इन हाउस प्रोडक्शन होने लगेगा बड़ी मात्रा पर और मीडियम एंटरप्राइजेस के उत्पादन गिरने लगेंगे, जिससे हम सही तरीके से अपने जनांकिकी लाभांश का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। इसलिए एक्साइज ड्यूटी को क्या करना होगा, एक्साइज ड्यूटी को value added tax method से लेना होगा। और अगर value added tax method से लेंगे तो भाई एक बार जिस लोअर पार्ट पर टैक्स दे गया, चला गया है, दोबारा इस पर टैक्स नहीं होगा। जितने रुपए का अपर पार्ट जुड़ा है उसका ही बस भाग लिया जाएगा। तो इन हाउस प्रोडक्शन भी रुकेगा और कर की चोरी भी रुक जाएगी। और जब इस एक्साइज ड्यूटी को, जब इस एक्साइज ड्यूटी को उत्पादन स्तर पर वेट मेथड से लिया गया, तो इसे कह दिया गया मॉड वैट या फिर मॉडिफाइड value added tax. ये सारी चीज आप रमेश सिंह की किताब पर भी देख सकते हैं। तो मॉड वैट आ गया, और मॉड वैट क्या था? वैट तरीके से एक्साइज ड्यूटी वसूलना। क्लियर है? कहानी आगे बढ़ती है। उन्नीस सौ चौरानवे का दौर आता है और उसके बाद यह किया जाता है कि भाई उत्पादन स्तर पर लगने वाला हर टैक्स वैट मेथड से लिया जाएगा। उत्पादन स्तर पर पेन तो बनेगा वस्तु, साथ ही साथ सर्विसेज भी तो काम करती हैं। जैसे कि कोई एक डिजाइनर तो बैठा होगा जो ये बता रहा होगा कि इस पेन का रंग सफेद रखना है, नीला रखना है, इसका शेप इस प्रकार से रखना है, इसका लेंथ ऐसे रखना है, अर्थात अपनी सेवाएं दे रहा है उस पेन के उत्पादन पर। तो उत्पादन स्तर पर वस्तु और सेवा दोनों को सम्मिलित करके वेट मेथड से टैक्स लिया जाएगा और उसे कह दिया जाएगा सेन वेट। अर्थात उन्नीस सौ चौरानवे में यह मॉड वेट बदलकर क्या हो गया? सेन वेट, अर्थात सेंट्रल value added tax. क्यों? क्योंकि उत्पादन पर टैक्स कौन लेता है? तो प्रोडक्शन पर, किसी भी वस्तु के प्रोडक्शन पर टैक्स लेने की जो अधिकार है वो केंद्र के पास है, सेंटर के पास है, इसलिए इसे सेन वेट कह दिया गया। क्लियर है? तो सेन वेट तक कहानी आ चुकी थी, कब तक? GST के पहले। और जब हम यहां पर बिक्री पर बात करें, अर्थात वस्तु का उत्पादन होता है और फिर वो बिकता है, तो जब बिक्री की बात करें सेल्स टैक्स, तो इस सेल्स टैक्स को भी वेट मेथड से लिया जाना शुरू हो गया, लेकिन इसका नाम रख दिया गया स्टेट वेट। अब यहां पर कहानी क्या? यहां पर कहानी ये कि स्टेट वेट या फिर सेल्स पर टैक्स लेने का अधिकार किसके पास? तो राज्य सरकारों के पास। तो कुछ राज्य सरकार सेल्स टैक्स जो है वो वेट मेथड से ले रही है, तो कुछ राज्य सरकार जो है वो पुराने मेथड से ही ले रही है। कहने का मतलब यह है कि GST के पूर्व वस्तुओं के उत्पादन पर, प्रोडक्शन पर सरकार वेट मेथड से जो टैक्स ले रही थी केंद्र सरकार, उसे सेनवेट कहा गया, और वस्तुओं के बिक्री पर या फिर सेलिंग पर जो राज्य सरकार टैक्स ले रही थी वेट मेथड से, उसे कह दिया गया स्टेट वेट। तो यह समीकरण बन चुका था GST के पहले। सुनकर लगा राम राज्य तो आ गया, लेकिन ऐसा क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से GST हमें लाना पड़ा? तो GST हमें इसलिए लाना पड़ा क्योंकि इस व्यवस्था के बावजूद करों का क्रमपाती प्रभाव नहीं रुका था, Cascading effect अभी भी था, और इस व्यवस्था से भी हम ये देख रहे थे कि भारत देश में रीजनल इनइक्वालिटी फैल रही है या फिर क्षेत्रीय विषमता फैल रही है। ये दो प्रमुख कारण थे GST को लाने के लिए।
Cascading effect अभी भी बना हुआ था और रीजनल इनइक्वालिटी भी बनी हुई थी। तो अब हम बात करते हैं इस पर कि इसका क्या मतलब हुआ कि अभी भी जब सारी चीज वैट मेथड से ली जाने लगी तो कैस्केडिंग इफेक्ट फिर कैसे बन रहा है, करों पर कर कैसे बन रहा है, क्योंकि ये लाया ही उसी लिए गया था। फिर इस प्रकार के टैक्स से क्षेत्रीय विषमता कैसे बढ़ रही थी और उसे समस्या क्या, और उसके GST के माध्यम से क्षेत्रीय विषमता कैसे कम करोगे। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं रीजनल इनइक्वालिटी कैसे बना हुआ था। मान लेते हैं कि आप कोई एक व्यक्ति हैं, छत्तीसगढ़ी व्यक्ति हैं, छत्तीसगढ़ में रहते हैं और आपसे महाराष्ट्र और झारखंड दोनों ही आपके इर्द गिर्द बसे हुए राज्य हैं। अब आप छत्तीसगढ़ी व्यक्ति तो हैं, लेकिन साथ ही साथ आप बहुत अमीर व्यक्ति हैं और आपकी मन में ऐसी इच्छा जागी कि आपको 3 करोड़ का कार लेना है। अब ये कार महाराष्ट्र में भी मिल सकता है और यहां पर सेल्स टैक्स 10% लगता है, और ये कार झारखंड में भी मिलता है और यहां पर सेल्स टैक्स 20% लगता है। तो जाहिर सी बात है कि 3 करोड़ की अगर आप कार लोगे और 10% टैक्स दोगे तो आपको 30 लाख रुपए टैक्स में पे करना होगा, और अगर 20% आप टैक्स पे करोगे तो आपको 60 लाख पे करना होगा। अब दोनों ही राज्य समान दूरी पर है तो आप कहां जाएंगे? बेशक आप कहां जाएंगे तो आप महाराष्ट्र जाएंगे और महाराष्ट्र में जाकर इस कार को खरीद लेंगे। क्लियर है? अब जैसे ही महाराष्ट्र में आपने इस कार को खरीदा, अर्थात आपने महाराष्ट्र की बाजार पर डिमांड बढ़ा दिया, आपने महाराष्ट्र के प्रोडक्शन बढ़ा दिया, अर्थात जीडीपी बढ़ा दिया, मराठी लोगों की आय आपने बढ़ा दी क्योंकि रोजगार बढ़ गया, और इस प्रकार से महाराष्ट्र के भौगोलिक क्षेत्र की पूरी अर्थव्यवस्था जो है वो कैसी हो गई, तो वह सदचक्र में चली गई। क्लियर है? लेकिन ठीक इसके विपरीत अगर आपने यहां पर कार नहीं लिया तो आपकी वजह से मांग क्या हो गया, कम हो गया, जिससे जीडीपी जीएसडीपी उस राज्य का कम हो गया, लोगों की आय कम हो गई और उनके जीवन का स्तर क्या हो गया, गिर गया। अर्थात इस कहानी से आप समझ सकते हैं कि अर्थव्यवस्था का दुष्चक्र झारखंड में दिखने लगा, लोग गरीब होने लगे। और त्रासदी तो देखिए कि एक राज्य क्या हो गया अमीर और एक राज्य क्या हो गया गरीब, और इन दोनों क्षेत्रों में हो गई विषमता, और इसे ही आप कहते हैं क्षेत्रीय विषमता। त्रासदी क्यों कहा मैंने? क्योंकि ये झारखंड है और अगर खनिज संसाधनों के दृष्टिकोण से पूरे भारत देश के सभी राज्यों का आकलन करें तो झारखंड आपको सबसे अमीर राज्य दिखेगा, क्योंकि अगर आप ज्योग्राफी पढ़ चुके होंगे तो आपको पता होगा कि झारखंड पर कोयले का लगभग 70 से 80% भंडार पूरे देश का है। झारखंड पर लौह अयस्क का 70 से 80% भाग मिलता है। तो खनिज संसाधनों के दृष्टिकोण से सबसे अमीर राज्य कौन है? झारखंड। लेकिन जब आप सबसे गरीब राज्यों की सूची बनाएंगे तो वहां पर भी आपको शीर्ष स्थान पर झारखंड देखने को मिलेगा। अर्थात इस झारखंड के राज्य के खनिज संसाधनों का इस्तेमाल होकर देश के अन्य राज्य एक विकसित राज्य बन गए, लेकिन जो खनिज संसाधनों के द्वारा अमीर था, जिसे अमीर होना चाहिए था, वो क्या हो जाएंगे? गरीब। और जब ये गरीब हो जाएंगे, लोगों की आय नहीं होगी, तो जाहिर सी बात है कि एक प्रकार की असंतुष्टि भी जागृत हो सकती है कि भाई जब सारी चीज हमारे राज्य से ही निकल रही है तो हम गरीब क्यों। अब ये जो असंतुष्टि है कभी सरकार गिराने पर दिखेगी, तो कभी क्रिमिनलाइजेशन पर दिखेगी, क्राइम पर दिखेगी, और इस प्रकार से एक अलग प्रकार की सामाजिक बुराई इस राज्य पर भी फैलती हुई दिख सकती है। दिखेगी नहीं कह रहा हूं, ये उदाहरण है, ध्यान रखिएगा। किसी भी उदाहरण को दिल में और दिमाग में इतना मत चिपकाइएगा। उदाहरण का उद्देश्य एक ही है, टॉपिक आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो क्या करना चाहिए, इसका समाधान क्या होना चाहिए कि भाई कार तुम कहीं से भी लो, टैक्स तुमको एक ही पटाना पड़ेगा, अर्थात वन नेशन वन टैक्स और वन मार्केट जैसा सिद्धांत लाना होगा। अगर सभी राज्यों पर, देश के सभी राज्यों पर इस कार के सेल्स पर अगर एक ही कर की दर लगाई जाएगी तो इसका क्या मतलब है कि पूरा का पूरा भारत देश एक बाजार के तौर पर परिवर्तित हो जाएगा। लेकिन इसके पूर्व हम देख रहे हैं कि महाराष्ट्र एक अलग बाजार बनकर बढ़ा हुआ है और झारखंड एक अलग बाजार बन चुका है। तो हमें इस क्षेत्रीय विषमता को कम करने के लिए कर के आधार पर जो क्षेत्रीय, देखिए क्षेत्रीय विषमता कई कारकों से हो सकती है, लेकिन कर के आधार पर जो क्षेत्रीय विषमता हो रही है उसके पीछे कारण यह है कि यह पूरा का पूरा भारत अलग-अलग बाजारों पर बटा हुआ है। तो करना क्या होगा कि एक कर की दर बनाकर इस पूरे के पूरे भारत को एक मार्केट में तब्दील कर देना होगा और one nation one tax one market जैसे सिद्धांत को आगे बढ़ाना होगा। कहीं ना कहीं GST तक आप पहुंच रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। यह तो हो गई क्षेत्रीय विषमता की कहानी। अब मन में सवाल यह आया कि क्षेत्रीय विषमता तो समझ गए सर, लेकिन इस वैट मेथड से Cascading effect अभी भी कैसे बना हुआ था, क्योंकि ये लाया ही गया था किसके लिए? Cascading effect के लिए। इसका भी एक उदाहरण देखते हैं। मान लेते हैं कि एक ट्रक है, ठीक है, चक्के लगा देते हैं, ट्रक दिखने लगेगा, और इस ट्रक ड्राइवर ने पचास रुपए का डीजल डलवाया, ठीक है। अब इस पचास रुपए में जो चालीस रुपए था वो तो डीजल का था, लेकिन दस रुपए किसकी वजह से था? तो दस रुपए था एक्साइज ड्यूटी की वजह से। और ये इसका क्या है? कंज्यूमर है इस पेट्रोल का, इस डीजल का। तो जाहिर सी बात है आगे वैल्यू ऐड वगैरह होगा नहीं। आगे बढ़ते हैं। और कोई एक वस्तु लेकर जाता है ये व्यक्ति, और कहां जाता है? तो मार्केट चला जाता है। और वस्तु को जब ये इसने मार्केट में पहुंचाया तब इसने ढाई सौ रुपए की मांग की।
कितने रुपए की? ढाई सौ रुपए की। देख के ही क्या समझ में आ रहा है कि भाई पचास रुपए तो अपना डीजल का निकाला है, ये दो सौ रुपए अपनी मेहनताना मांगा है उसने, ठीक है। और ये जो प्रोडक्ट इसने लेकर गया मार्केट तक, ये क्या किया, इसका ट्रांसपोर्ट किया। और ट्रांसपोर्ट क्या है, तो ये एक सेवा क्षेत्र है, किसी से पैसे लेकर उसके लिए काम कर देना सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अब जब ये ढाई सौ रुपए का इसने सर्विस जनरेट किया तो सरकार ने यह कहा कि भाई आपको टेन परसेंट क्या करना होगा, सर्विस टैक्स देना होगा। अब ढाई सौ रुपए का दस परसेंट, तो ढाई सौ रुपए का दस परसेंट हो गया पच्चीस रुपए। अब जरा इसे खोलते हैं, ये जो इसमें से बीस रुपए है वो किसकी वजह से है, तो ये दो सौ रुपए की वजह से। इसमें जो ये पांच रुपए है ये किसकी वजह से है, तो इस पचास रुपए की वजह से। अब इस पांच रुपए को और खोलते हैं और इस पचास रुपए को और खोलते हैं। पचास रुपए का हमने समीकरण क्या देखा था कि चालीस रुपए का डीजल था, दस रुपए का एक्साइज था। पांच रुपए को भी खोल देते हैं, चार ये किसकी वजह से बना, चालीस की वजह से, और ये एक रुपए किसकी वजह से बना, तो यह एक्साइज ड्यूटी की वजह से। कहने का मतलब क्या है कि एक्साइज ड्यूटी के इस मौद्रिक मूल्य पर इस एक रुपए का सर्विस टैक्स लग गया, और कर के ऊपर कर जब लगता है तो हम उसे क्या कहते हैं, Cascading effect. कहने का मतलब यह है कि वेट मेथड से आपने सेल्स टैक्स पर ही जो कर पर कर लग रहा था वो आपने हटा दिया, उत्पाद शुल्क पर ही कर पर कर लग रहा था वो हटा लिया। लेकिन तब क्या होगा जब उत्पाद शुल्क पर, उत्पाद शुल्क पर सर्विस टैक्स या सेवा कर लगने लगेगा, अर्थात एक कर के ऊपर दूसरा प्रकार का जब कर आएगा तब तो आप ये भिन्नता लेकर ही नहीं आ पाएंगे, तब तो आप एडिशन कर ही नहीं पाएंगे। तो क्रमपाती प्रभाव अभी भी था। तो करना क्या होगा, तो एक काम करते हैं, ये कई प्रकार के अलग-अलग प्रकार के जो टैक्स है एक दो के ऊपर ओवरलैप होके Cascading इफेक्ट ला रहे हैं, तो इन सबको समाप्त कर दो और एक टैक्स बना दो, अर्थात एकीकृत कर प्रणाली बनानी होगी, यूनिफाइड टैक्स सिस्टम बनाना होगा। अलग-अलग प्रकार के कर को हटा दो, क्योंकि अलग-अलग प्रकार के कर जब एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होंगे तो Cascading इफेक्ट तो बनता ही रहेगा। तो GST की अगली अवधारणा आ गई यूनिफाइड टैक्स सिस्टम या फिर एकीकृत कर प्रणाली। तो रीजनल इनइक्वालिटी के लिए और Cascading इफेक्ट के लिए GST की जरूरत पड़ ही रही थी। क्लियर है? अब यहां पर आप लोग समझ गए होंगे कि Cascading इफेक्ट था, उसे सुधार करने के लिए वेट मेथड लाया गया।
कई सारे तो यहां सकारात्मक प्रभाव दिखे, लेकिन रीजनल इनइक्वालिटी और अभी भी कुछ हद तक Cascading effect था ही। तो इसलिए एक नए प्रकार की कर व्यवस्था की जरूरत थी जो इस रीजनल इनइक्वालिटी को भी हटा दे और ये जो Cascading effect बन रहा है करों के ऊपर कर की वजह से, इसे भी हटा दे और वस्तु की कीमत और कम हो जाए, और दूसरा कि पूरे के पूरा देश एक बाजार में तब्दील हो जाए। और इस प्रकार के जब टैक्स लाए जाएंगे, कहने का मतलब क्या है कि वस्तु पर भी और सेवा पर भी एक ही टैक्स लगे तो आप उसे क्या कह देंगे, वस्तु एवं सेवा कर या फिर goods and services tax. Entry हो गई गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स की। क्लियर है? तो इतनी जानकारी के बाद अब आप GST को डिफाइन कर सकते हैं। आपसे अगर प्रश्न पूछ लिया जाए कि डिफाइन GST, तो आप GST को क्या बताएंगे? Based on the principle of one nation one tax one market. कहने का तात्पर्य क्या है कि एक राष्ट्र एक कर और एक बाजार जैसी अवधारणाओं पर आधारित है। यह किस लिए था? तो ये क्षेत्रीय विषमताओं के लिए था या फिर रीजनल इनइक्वालिटी के लिए था। क्लियर है? दूसरा पॉइंट, दूसरे पॉइंट पर रुकते हैं थोड़ा सा। GST is a unified tax system, एकीकृत कर प्रणाली है। आपने कई सारे करों को इसमें क्या कर लिया है, सम्मिलित कर लिया है, ठीक है, इसमें मर्ज कर दिया है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट लाइन आपको और बताना होगा कि GST एक डेस्टिनेशन बेस्ड कंजप्शन टैक्स है, अर्थात गंतव्य आधारित उपभोक्ता कर है। अभी तक जितनी भी कहानी आप लोगों ने सुनी है, इन्हीं तीन स्टेटमेंट को समझने के लिए सुनी है, ताकि आपको ये रटना ना पड़े, ताकि आप इसे रट कहीं से लिख कर आए, आपको इन सारे चीजों के पीछे का आधार पता हो कि आप ये लिख रहे हैं इसका मतलब क्या है। इंटरव्यू पर पूछ लिया जाएगा कि one nation one tax one market क्यों किया, तो क्या बताएंगे, तो इसलिए समझना जरूरी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और उस दूसरे वाले पॉइंट पर पहुंचते हैं, डेस्टिनेशन बेस्ड कंजप्शन टैक्स। इसका क्या मतलब है? तो चलिए इसे समझने का हम प्रयास करते हैं कि इसका क्या मतलब है, तो आपको और भी सारी चीजें समझ में आएंगी। चलिए यहां पर मान लेते हैं कि अंतरराज्यीय व्यापार चल रहा है, इंटर स्टेट ट्रेड, एक राज्य से दूसरे राज्य जा रहा है वस्तु, ठीक। बिफोर GST अर्थात GST से पूर्व की एक कहानी देखेंगे और एक कहानी देखेंगे आफ्टर GST या फिर GST आने के बाद। क्लियर है?
मान लेते हैं कि कोई एक प्रोडक्ट है, पेन है, इसका उत्पादन हो रहा है कहां? तो इसका उत्पादन हो रहा है मान लेते हैं गुजरात में, ठीक है। और इसके उत्पादन पर सेनवेट कौन लेगा? तो केंद्र सरकार लेगी। क्लियर है? यह जो फोन है ये बिक कहां रहा है, इसकी बिक्री कहां हुई, सेल कहां हुई? तो मान लेते हैं छत्तीसगढ़ पर। और छत्तीसगढ़ पर इसकी बिक्री की वजह से जो स्टेट वैट है वो स्टेट वैट कौन ले रहा है? तो छत्तीसगढ़ की सरकार। लेकिन इस पूरे आर्थिक गतिविधि में एक और टैक्स लगेगा इस अंतरराज्यीय व्यापार में, जिसे आप कहेंगे क्या? सेंट्रल सेल्स टैक्स, CST, केंद्रीय बिक्री कर। और ये सेंट्रल सेल्स टैक्स केंद्र लगाएगी, लेकिन इसका पैसा किसे जाएगा? उत्पादक राज्यों को जाएगा। क्लियर है? ये एक समीकरण GST पहले बना हुआ था इंटर स्टेट ट्रेड का। GST के बाद क्या होगा कहानी? GST के बाद कहानी ये होगा कि ये पेन है, इसका उत्पादन गुजरात में बेशक हुआ, ठीक, और इसका जो बिक्री है वो सीजी पर हुआ। क्लियर है? अब जब इन दोनों राज्यों में इसकी जब उत्पादन हो गया तो जाहिर सी बात है कि इस GST का दो हिस्सा होता है। एक हिस्सा जैसे मान लेते हैं 18% GST लगा, तो 9% जो होगा वो कौन लेगा? केंद्र सरकार। और 9% लेगा कौन? राज्य सरकार। अब यहां पर बात आती है कौन सा राज्य सरकार, गुजरात वाला या छत्तीसगढ़ वाला? तो ये जाएगा छत्तीसगढ़ के सरकार को। इसीलिए आपने इसे क्या कहा? गंतव्य आधारित उपभोक्ता कर, अर्थात जिस राज्य में उपभोक्ता है उस राज्य को यह पैसा मिलेगा। जहां पे इसका डेस्टिनेशन है कंजप्शन के लिए, वहां की सरकार को पैसा मिलेगा। और ये जो CST है इसे अबॉलिश कर दिया गया। तो जाहिर सी बात है कि जो निर्यातक राज्य है उनको मजा आएगा क्या? नहीं आएगा। चलिए आगे देखेंगे इसके समीकरण और बनते हैं। तो ये रहा उस लाइन के पीछे की कहानी, डेस्टिनेशन बेस्ड कंजप्शन टैक्स का। तो इस प्रकार से आप इसे समझ गए होंगे। क्लियर है? तो ये हो गया डेफिनेशन का अर्थ। तो जब भी आपसे GST का डेफिनेशन पूछा जाए तो आप इन्हीं तीन पॉइंट के आधार पर अपने डेफिनेशन को रखेंगे और आप GST की संपूर्ण कहानी को इस तीन लाइन पर समेट आएंगे। तो GST की परिभाषा को समझने के बाद अब हम बात करते हैं GST के प्रकार पर। GST कितने प्रकार के हैं? देखिए, सबसे पहले तो CGST, ये समझिएगा कि ये GST ही है और GST के ये अंग ही हैं, अलग-अलग प्रकार नहीं, एक प्रकार से आप ये कह सकते हैं कि सब डिवीजन है या GST के अंग है। तो एक हो गया CGST, central goods and services tax, केंद्र सरकार द्वारा वस्तुओं और सेवाओं की गहन बिक्री पर कर एकत्रित किया जाता है। तो मान लेते हैं कि अगर 18% GST लगा हुआ है, इसमें से 9% कौन ले जाएगा? केंद्र सरकार ले जाएगी। क्या बोलकर? CGST या फिर केंद्रीय गुड्स वस्तु एवं सेवा कर या फिर central goods and services tax. अब एक आता है SGST, राज्य वस्तु एवं सेवा कर या फिर state goods and services tax. इस 18% में से 9% किसके हिस्से चला जाएगा? उस राज्य सरकार के हिस्से जिस राज्य में यह वस्तु या सेवा बिकी है, CGST. फिर एक आता है तीसरे प्रकार का IGST, integrated goods and services tax. देखिए ये एक प्रकार का सिस्टम है, जब इंटर स्टेट ट्रेड होगा, अंतरराज्यीय व्यापार होगा, तब IGST लगाया जाएगा और इस IGST का कुछ हिस्सा केंद्र सरकार और कुछ हिस्सा राज्य सरकार SGST और CGST के आधार पर लेकर चले जाएगी। जैसे कि अगर आप SGST पर देखें तो राज्य सरकार सेवाओं और उत्पादों की गहन आपूर्ति के आधार पर यह कर एकत्रित करती है। IGST क्या कहता है? दो राज्यों के बीच उत्पादों और सेवाओं की आपूर्ति पर कर लगाया जाता है और करों को केंद्र और राज्य सरकारों के बीच साझा किया जाता है। तो IGST लगाया जाएगा और केंद्र और राज्य सरकारों के बीच इसे बांटा जाएगा। तो इस प्रकार से GST के प्रकार भी आप समझ गए। अब बात करते हैं GST के अनुमानित लाभ, अर्थात जब GST लाया गया तो कुछ तो लाभ होगा ये सोचकर लाया गया, और इस लाभ को समझने के बाद आप इस निष्कर्ष पर पहुंच जाएंगे कि GST को मात्र एक कर सुधार की संज्ञा देना थोड़ा सा न्याय नहीं होगा या फिर लाजमी नहीं होगा। GST एक कर सुधार मात्र नहीं है, अपितु ये पूरे के पूरे अर्थव्यवस्था के सुधार करने की क्षमता रखता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो GST के अनुमानित लाभ क्या है? तो चलिए, जैसा कि आपने देखा कि GST आने से पहले समस्या क्या थी, तो समस्या थी क्रमपाती प्रभाव या Cascading effect. और Cascading effect से होता क्या है, तो वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि होती है। अब आप लोगों से पूछ लिया गया है कि GST के अनुमानित लाभ बताइए। आपको कुछ नहीं पता, लेकिन आपको चार्ट तो पता है, सदचक्र और दुष्चक्र वाले। उसी चार्ट के आधार पर आप GST के अनुमानित लाभ सारे बता सकते हैं। सबसे पहले शुरू कहां से करेंगे, बस ये आप ध्यान रखिएगा। यहां पर Cascading effect की वजह से कीमत अगर बढ़ रही थी और Cascading effect अगर समाप्त होगा तो जो वस्तुओं की कीमत है, जो प्राइस है, वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अब यहां से कहानी शुरू होती है। अगर वस्तुओं की कीमत में कमी होगी तो बाजार में क्या होगा, बाजार में मांग बनेगा।
और मांग बढ़ने से फिर क्या होगा, देश में उत्पादन बढ़ेगा या फिर जीडीपी बढ़ेगी। और अनुमान यह लगाया गया कि GST के आने के बाद भारत देश की जीडीपी हर साल 2% एक्स्ट्रा ग्रोथ रेट के साथ आगे बढ़ेगी। देखिए ये अनुमानित लाभ थे, समीकरण बदले, चुनौतियां थी, अभी कोविड का टाइम है तो ये सारी चीज आपको नहीं दिख रही होगी, लेकिन जब GST लाया गया था तो ये अनुमान लगाया गया था कि ये सारी समीकरण बैठेंगे। क्लियर है? तो वस्तुओं की कीमत में जब कमी होगी तब बाजार में मांग बढ़ेगा, जिससे उत्पादन भी बढ़ेगा, अर्थात जीडीपी बढ़ेगी। तो पहला लाइन ही आप क्या लिखेंगे, पॉइंट नंबर वन GST के अनुमानित लाभ, तो पॉइंट नंबर आप वन कहेंगे उत्पादन में वृद्धि, और उसके बाद ये कहानी बता देंगे, कीमत में कमी होगी, मांग बढ़ेगा, उत्पादन बढ़ेगा। दूसरा पॉइंट आप क्या लिखेंगे, रोजगार में वृद्धि। अब इसे आप कैसे बताएंगे दूसरा पॉइंट, तो देखिए जब देश में उत्पादन बढ़ेगा, रोजगार के अवसर बढ़ेंगे और हमारे जनांकिकी लाभांश या फिर श्रम बल को रोजगार भी उपलब्ध होगा, तो देश में रोजगार भी बढ़ता हुआ दिखेगा GST के आने की वजह से। ठीक है, तीसरा पॉइंट आप क्या बताएंगे, उसी फ्लो चार्ट के आधार पर आप चलिएगा, सदचक्र और दुष्चक्र के। तीसरा पॉइंट आप बताएंगे कि जीवन के स्तर में वृद्धि होगी। अब कैसे, रोजगार होगा, लोगों की आय होगी, तो जाहिर सी बात है कि वो अपने स्वास्थ्य पर खर्चा कर पाएंगे, अपने जीवन के हर स्तर के हर एक घटक पर खर्च कर पाएंगे, शिक्षा पर खर्च कर पाएंगे, लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ेगा, एलपीजी इस्तेमाल करेंगे, घरों में शौचालय होगा, घर होगा, घरों में बिजली होगी। तो ये सारी चीज क्या होंगे, जीवन के स्तर में के वृद्धि के तौर पर आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर है? तो यहां तक तो आपका मामला समझ में आ गया। अब यहीं से फ्लो चार्ट लेकर आप आगे भी बढ़ सकते हैं, हमने यहां पर आगे नहीं बढ़ाया, लेकिन आप आगे बढ़ सकते हैं अगर आपको वर्ड लिमिट परमिट करता है तो आप आगे बढ़ेंगे। अब यहां पर जीवन के स्तर पर वृद्धि हुआ, आप बताएंगे क्या कि GST से सरकार को कर राजस्व ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि Cascading effect होने की वजह से जो कर वंचन या टैक्स इवेशन होता था वो गिरेगा। दूसरा आप क्या कहेंगे, जब वस्तुओं की मांग बाजार में बढ़ेगी और जब वस्तु बिकेंगे तो भी सरकार को कर के रूप में ज्यादा यहां पर पैसे मिलेंगे। एक तो कर वंचन नहीं होगा, दूसरा मांग जब बढ़ेगी, वस्तु और सेवा बिकेंगे तो सरकार को भी आय ज्यादा होगी। क्लियर है? अर्थात GST जैसा सुधार सरकार की कर राजस्व को बढ़ाएगा, जिससे होगा क्या कि सरकार के खर्च बढ़ेंगे, अर्थात लोक वित्त बढ़ेगा और सरकार समाज कल्याणकारी योजनाओं में खर्च करने के साथ साथ पूंजीगत व्यय भी करेगी, जिससे पूंजी निर्माण देश में होता है। तो ये भी आप बताएंगे। फिर आप क्या बताएंगे कि बैंकों की हालत भी अच्छी होगी, अर्थात एनपीए की समस्या समाप्त होगी, बैंक के पास बचत बढ़ेगा क्योंकि लोगों के पास आय बढ़ रहा है। जब मांग ज्यादा है, कंपनियां लाभ कमा रही होंगी, तो जो वो उधार लिए हैं उस उधार को भी चुका पाएंगे, अर्थात बैंकिंग संरचना भी हमारी मजबूत हो जाएगी। आप यहीं से पॉइंट आगे लेकर बढ़ रहे हैं।
फिर आप क्या बताएंगे कि जब GST आएगा लोगों की आय बढ़ेगी, निवेश बढ़ेगा, क्योंकि डिमांड बढ़ रहा है मार्केट में, निवेश बढ़े, निवेश बढ़ेगा, टेक्नोलॉजी बढ़ेगी, अच्छे वस्तुएं बनेंगे, अच्छे वस्तु बनेंगे तो निर्यात होगा। तो आप एक पॉइंट और क्या ऐड कर सकते हैं, निर्यात में वृद्धि होगी। निर्यात में वृद्धि अगर होगी तो आप क्या बताएंगे, चालू खाता घाटा हमारा कम होगा, रुपए की वैल्यू क्या होगी, मजबूत होगी, अर्थात अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी GST के सहारे आप मजबूत बन पाएंगे। तो इस पॉइंट को भी आप वहां पर मेंशन करेंगे। क्लियर है? अब यहां पर अगर आप देखें तो क्षेत्रीय विषमताओं में कमी आएगी, ठीक है, क्योंकि रीजनल इनइक्वालिटी भी तो एक कारण था GST लाने के पीछे, तो रीजनल इनइक्वालिटी क्या होगी, कम होगी। काला धन और भ्रष्टाचार में रोक संभव हो पाएगा, क्योंकि इस क्रमपाती प्रभाव की वजह से और जो भी खामियां थी तो बिल नहीं बनाने तो काला धन बनता है वहां पर। काला धन क्या होता है? काला धन अनअकाउंटेड मनी, ऐसा मुद्रा, ऐसा पैसा जो किसी भी प्रकार से सरकारी, सरकारी विभागों में इसका किसी भी प्रकार का रिकॉर्ड नहीं होता, ठीक है। तो और साथ ही साथ जब ये काला धन बनेगा और जब इंस्पेक्टर्स जाएंगे रेड मारने तो हर कोई अजय देवगन तो होगा नहीं, कुछ ऐसे भी होंगे जो अपने हिस्से का पैसा लेकर चले आएंगे, अर्थात भ्रष्टाचार भी बनेगा, यहां पर भ्रष्टाचार भी होगा, तो उसमें क्या होगा, रोक लगेगा, सरकार की आय में वृद्धि होगी, इन हाउस प्रोडक्शन रुकेगा। याद है आपको इन हाउस प्रोडक्शन, तो एमएसएमई क्षेत्र में भी उत्पादन में वृद्धि होगी, अर्थात जो आप लोकल के लिए वोकल होंगे तो मेक इन इंडिया जैसे स्कीम्स भी ज्यादा अच्छे तरीके से काम कर पाएंगे, क्योंकि ये जो स्कीम्स हैं ये स्कीम्स मुख्य रूप से इस माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को ही प्रोत्साहित करने के लिए बनाए गए हैं। तो इन सारे चीजों के आधार पर एक निष्कर्ष तो निकलता है कि GST मात्र एक कर सुधार नहीं है। GST कर सुधार के साथ-साथ पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था को सुधारेगा, पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था की संरचनाओं को मजबूत करेगा। बात बस यहीं पर आती है कि जो चुनौतियां हैं वो जल्द से जल्द सॉल्व हो जाएं। फिर GST को जिस लिए लाया गया था, जो स्वप्न देखकर लाया गया था, वो भी जल्द से जल्द फिर पूरा हो जाएगा। क्लियर है? तो इस प्रकार से आप GST के अनुमानित लाभ बता सकते हैं इसी फ्लो चार्ट के आधार पर। उस फ्लो चार्ट को अगर आपने याद कर लिया, समझ लिया, तो आप हर प्रकार का आंसर लिख लेंगे। ऐसे एग्जांपल्स मैं आपको देता जाऊंगा। राष्ट्र, राष्ट्रीय आय पर हमने उसके माध्यम से आंसर लिखने की शैली थोड़ी कम सीखी, क्योंकि वहां पर एक बेस बनाना था, एक आपके लिए न्यू बनाना था, तो वहां पर हम न्यू बनाने पर रहे। जब हम राजकोषीय नीति पर आ रहे हैं तब राजकोषीय नीति पर हम आंसर कैसे लिखेंगे उस फ्लो चार्ट के माध्यम से, वो हम ज्यादा सीख रहे हैं। अर्थव्यवस्था से संबंधित कोई भी प्रश्न पूछा जाए, इस फ्लो चार्ट के माध्यम से आप आंसर लिख सकते हैं, चाहे सकारात्मक प्रभाव पूछा जाए चाहे नकारात्मक, क्योंकि इसी फ्लो चार्ट की सहायता से आपने क्रमपाती प्रभाव के दुष्प्रभाव को समझा, अर्थात नकारात्मक पिक्चर समझा, और इसी फ्लो चार्ट के माध्यम से आपने ये GST के अनुमानित लाभ भी समझा, अर्थात सद चक्र के आधार पर आपने ये आंसर लिख लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं और GST से संबंधित कुछ और बात करते हैं, लेकिन अगले वीडियो पर।